आज के इस वीडियो में हम पावजी बनाने का तरीका देखने वाले हैं तो देखिए दोस्तों बिल्कुल मार्केट स्टाइल हम यह पावजी बनाने वाले हैं आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है मैं आप सभी को पावजी बनाने का सिकर्ट बताने वाली हू मैंने भी कई बार पावजी ट्राइकर करें लेकिन यह तरीका सबसेרכ बेस्ट ठरीका है जब इसे बनाएंगे तो आप होटिल की पावजी खाना जब भूल जाएंगे बिल्कुल मारकेट की तरह बनाएंगे हम इस पावजी को इस पावभाजी को बनाने के लिए हम ना तो ज़्यादा मसाली उसकरेंगे और ना ही हम बहुत ही ज़्यादा सबजी उसकरने वाले हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि हम इस पावभाजी को बिना मेशर के बनाएंगे तो इस वीडियो को हम देखेंगे, बिना मेशर के हम पावजी कैसे बनाते हैं, कम्प्लीट स्टैल में हम ये पावजी बनाएंगे, सच में दोस्तों ये पावजी बहुत जादा तेश्ती बनेगी, आप बाहर की पावजी खाना भूल जाएंगे, आप इसे घर में बना करके खाना बहुत ही अच्छे से पसंद करेंगे, तो चलिए, हम जल्दी से इस पावजी के रेसीपी को देख लेते हैं, तो ये देखिए, पावजी बनाने के लिए हमने ये आधा कप उबलेवे मटर लिये हैं, हमने इने अच्छे से उबाल लिया है, ये देख सकते हैं आप, आधा कप हमने बारिक कटीवी शिमला मिर्च लिया है, एक कप हमने बारिक कटावा प्याज लिया है, बहुत ही बारिक में ये प्याज कट करना है, और ये एक कप हमने बारिक कटावा टमाटर लिया है, अगर आप बारिक टमाटर नहीं काच सकते हैं, तो आप कद्दू कस क कर लें तमाटर को और यह हमने दो उबलेवे आलू को कद्दू कस कर लिया है इस तरीके से तो आप दो ही आलू ले इसी से आपकी बहुत सारी पावभजी बन जाएगी मसालों में हमने यह एक बड़ा चमच जिंजर गार्लिक का पेस्ट लिया है यह जिंजर गार्लिक और थोड़े से अध्रक को आप एक कप गरम पानी में डालके पांच मिनिट के लिए उबाल ले और पांच मिनिट के बाद थंड़ा होने के बाद इसे पीस ले इस तरीके से हमाया जिंजर गालिक पेस्ट त्यार हो जाएगा और इसे आप इजिली चार से पांच जिंद के लिए फ्रीज में रखके स्टोर कर सकते हैं यह हमने कश्मीरी लाल मिर्च का पेस्ट लिया है इसी के वज़े से हमारी पावभजी में कलर आएगा तो इसे बनाने के लिए हमने 5-6 कश्मीरी लाल मिर्च को गरम पानी में एक गंटे के लिए भीगो दिया था और उसके चमच हमने पावभजी मसाला लिया है पावभजी मसाले के बिना हमारी पावभजी बिल्कुल अदूजी है तो यह हम लेंगे और स्वाथ के नुसार हम नमक लेंगे तो चलिए सबसे पहले हम एक कड़ाई में दो बड़े चमची तेल डाल देंगे हम बटर का यूज बाद में करेंगे तेल गरम होने के बाद हम इसमें बारिक का टीवी शिम्लामिस डाल देंगे और इसे हम एक मिनिट तक अच्छे से पका लेंगे हमें जो है गेस का फ्लेम मीडियम ही रखना है तो देखिए जिस तरीके से मैं बता रही हूँ आपको उसी तरीके से ही इसे बनाना है अब इसमें हम कटावा प्यास डाल देंगे और इसे भी हम दो से तीन मिट तक भूल लेंगे जब तक प्यास अच्छे से पकर के सोफ नहीं हो जाएंगे तब तक हम इसे लगाता चलाते वे बुनते रहेंगे यह दीखिए प्यास हमारे अच्छे से पकर के सोफ हो चुके हैं तेल देख सकते हैं आप बिल्कु से पेट हो गया है अब इसमें हम जिंजर गालिक पेस जाल देंगे इसे भी हम एक से दो मिनिट तक लगाता चलाते वे पकाएंगे ध्यान रखे आपको सारी सबजियों को अच्छे से पकाना है यही हमारी पावजी बनाने का सीक्रेट है हमें जल्दी-जल्दी से सारा सब कुछ एक साथ नहीं डालना है हमें दीरे-दीरे इस सारी सबजियों एट करनी है और इसे अच्छे से पकाते वे हम सारी सबजियों एट करेंगे अब इसमें हम कटावा टमाटर डाल देंगे और इसे भी हम लगबख 4-5 मिनिट तक मीडियम फ्लेम पर लगाता चलाते वे पकाएंगे जब तक तेल जो है वो अलग से दिखाई नहीं देने लग जाएगा तब तक हम इसे अच्छे से पकाएंगे यह देखिये तेल अच्छे से दिखने लग गया है आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको ईसे पकाना है अब इसमें हम कटावा हरा धनिया डालेंगे इसे मैंने इंकिडेंस में दिखाना बूल गई थी और थोड़ा से धनिया हम बाद में डालेंगे इसे भी हम एक मिनिट तक अच्छे से पका लेंगे जिस तरीके से मैं आपको ये बता रही हूँ सीक्रेट बिल्कुल आप उसी तरीके से बनाए और उतनी क्वांटिटी में आप सबजियां डालें बहुत ही अच्छी पावजी बनेगी है अब इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च का पेस्ट डाल देंगे ये बिल्कुल भी तीक ही नहीं होती है बहुत ही कम इस पैसी होती है आप इसे ज़ादा भी डाल सकते हैं अपने साथ के अनुसार आप देख सकते हैं इस पैस्ट को डालने के बाद में इसका कलर चेंज हो गया है इसे हम अच्छे से तेल छोड़ने तक पकाएंगे आप देख सकते हैं इसका तेल कितने अच्छे से दिखने लग गया है अब इसमें हम मतर डाल देंगे इसे भी हम 2-3 मिट तक इसे अच्छे से पकाएंगे जान रखे हैं आपको सारी सबजिया एक साथ नहीं डालनी है एक एक करके आपको सारी सबजिया डालनी है और उन्हें अच्छे से पकाना है आपको अब हम इसमें लाल मिर्ज का पाउडर डालेंगे और पावाजी मसाला डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे इसका फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है ध्यान रखना है आपको यह अब देखिए अब इसमें हम गरम पानी डालेंगे थोड़ा सा बहुत थोड़ा हमें इसमें गरम पानी डालना है जिससे पावाजी मसाले की जो खुश्बू है वो बहुत अच्छी आईगी आप एक गलास गरम पानी करके रख लें अलग से और उसे हम थोड़ा थोड़ा करक के पाव भजी में मिक्स करेंगे तो यह देखिए थोड़ा सामने इसमें गरम पाने डाल दिया है तो इसे भी हम तेल छोड़ने तक पका लेंगे आप देख सकते हैं लगबक तीन से चार मिरीट के बाद यह अच्छे से तेल दिखाई देने लग गया इसमें तो इसी तरीके स आप तेल छोड़ने तक साइश सब्जीयों को पकाएं अब हम इसे मेश करेंगे इसे मेश करने के लिए देखिए इस तरीके से हम एक ग्लास लेंगे जिसका तला एकदम फ्लेट होना चाहिए और उससे हम इसे इस तरीके से मेश कर लेंगे तो देख सकते हैं आप कितना तो आप बिना मेशर के वी देखिए इजीली घर पर मार्केट स्टैल पावबजी बना सकते हैं तो सब्जीयों को हमने मेश कर लिया है अब भी हमने इसे पूरी तरीके से मेश नहीं किया है हम दुबारा से इसे मेश करेंगे तो देखिए इसे हम थोड़ा सा पका लेंगे तेल छोड़ने तक अब इसमें हम उबलावा अलू डाल देंगे मिक्स करेंगे इसे अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे फिर से इसमें हम गर्म पानी ही डालना है जिससे पाबाजी जो है वह जल्दी से पक्क करके त्यार होगी और इसे हम लगाता हा चलाते में पकाएंगे लगब तीन से ब्विन तक हम इन आलू को भी पका लेंगे पाव भाजी को बने में लिवकर पिर सबीद में थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और लगातार इसे तेल छोड़ने लगबक तीन से चार मिनिट के बाद में पावभाजी में तेल दिखने लग गया है अब हम इसे फिर से मेश कर लिए अच्छे से मेश कर लेंगे हम इसे इस पावभाजी को बनने में लगबक 12 से 15 मिन लगेगी बहुत ही आसान है इसे बनाना आप देख सकते हैं हमने इसे अच और अब हम फिर से इसमें गरम पानी डालेंगे एक साथ हमें गरम पानी नहीं डालना है वरना इसका फ्लेवर जो है वो अच्छे से नहीं आएगा थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें गरम पानी डालेंगे और हमें इसमें एक ग्लास लगबक गरम पानी का यूज में लेना ह पर देखें हमने पूरा गरम पानी इसमें डाल दिया था, मिक्स कर लेंगे इस अच्छे से, और अब हम इस मेरे स्वार्थ के नुसार नमक डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे, और फाइनल हम इसे दो से तिर मिट्टे के से अच्छे से पका लेंगे, पाव बजी मारे अच्छे से पक करके त्यार हो चुकी है, अब इसमें हम यहां पे बटर डालेंगे, हमने इस्टार्टिंग में बटर का यूज नहीं किया था, लास्ट में हमने इसमें बटर डाला है, जिससे इसका फ्लेवर अच्छा आएगा, तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो यह देखिए, हमारी पाव भाजी के लिए भाजी बन करके त्यार हो चुकी है, बहुत ही तेस्ती भाजी बनी है यह, यकीन वानी है दोस्तों, तो चलिए अब हम पाव बनाते हैं मसाला पाव बनाएंगे हम मसाला पाव बनाने के लिए हम इस तरीके से पाव लेंगे और उसे एक नाइप की मदद से बीच से इस तरीके से कट करेंगे देखे इस तरीके से हम इसे कट कर लेंगे और अब हम एक तवे के उपर घी डालेंग पाव का साहिऑ इसे डालें और उस पर हम थोड़ा सा कश्मीरी свой का पाउडर Director डालेंगे आ कि कलर में भी अच्छा आता है और मिफ्षक्ण पाव को तर्गमें सेख लेंगे यह देखिए इस तरीकर से तरीकर से सेख लेंगे अब इसे हम बन कर देंगे इस तरीके से और दोनों तरफ हम घी या बटर लगा करके इस अच्छे से से कलेंगे तो आप देख सकते हैं मसाला पाव बना के त्यार कर लिया है आप चाहे तो लाल मिर्च डालना स्किप कर सकते हैं सिंपल आप इसे बटर डाल के सेख सकते हैं तो पाव भी सिख करके तयार हो चुके हैं तो हमारे भाजी भी तयार हो गई पाव भी तयार हो गई तो चलिए अब हम इने सर्व कर लेते हैं लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप प्लीज मेरे चैनल को कीजिए और प्रेस कीजिए बेल आइकन को इससे आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहेगी तो यह देखे हमने पावभाजी बना के त्यार कर ली है आप देख सकते हैं इतनी तेस्टी बनी है यह बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनी है आप मार्केट की पावभाजी खाना भूल जाएंगे अगर आप इस एक बर्गर पर बना के जरूर ट्राय करेंगे तो इस पर हम कटावा धनिया डालेंगे और थोड़े से कटेवे प्यार जो हरी मिर्च के साथ हम इसे सर्व करेंगे आप इसके साथ नीमू का यूज़ भी कर सकते हैं अब इस पर हम बटर डालेंगे इस पावभाजी को आप बटर डालकर सर्व करें तो यह देखिए इतनी तेस्टी पावभाजी बनी है यह सच में दोस्तों यह बहुत ही तेस्टी पावभाजी बनी है देखिए आप सभी के मुव में पावभाजी को देखके पानी आ रहा होगा तो आप भी इस पावभाजी के रेसिपी को घर पर बनाकर जरूर ट्राय करें और मुझे हम में देखिए आपको यह पावभाजी के प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेर करें और मुझे कमेंट करके बताई कि आपको मीरी रेसिपी कैसे लगी थेंक्यू दोस्तों